हेलो दोस्तों, क्या कोरोना का इलाज मिल गया है? लग तो कुछ ऐसा ही रहा है. इसराइल के रक्षा मंत्री नेफ्टली बैनेट ने कोरोना वारेस का वैक्सिन तयार करने का दावा किया है. उनके मताबिक इसराइल इंस्टिटुट फॉर बायोलोजिकल रिसर्च आई आई बी आर ने वैक्सिन तयार करने में कामिया भी हासिल कर लिये. यह महामारी से लडने में मिल का पत्थर साबित हो. बैनेट सुमवार को इंस्टिटुट के दोरे पर पहुंच जोते. रक्षा मंतरी बैनेट ने कहा कि आर बी आई के शोत करताओंने कोरोना की एंटी बोडी डेवलप कर ली है. यह एंटी बोडी मोनोकलोनल तरीके से वाइरस पर हमला करती है और इसे शरीर के अंदर ही माने में सक्षा में. जिया दोस्तों, बैनेट ने बताया कि एंटी बोडी के फॉर्मूला का पैटेंट कराया जा रहा है, उसके बाद अंतराश्ट्री कंपणियों से व्यासाइक स्तर पर इसके उत्पादन के लिए संपर्क किया जाएगा. जिया दोस्तों, बहुत ही बड़ी न्यूज है, अगर पैटेंट को एकसेप्ट कर लिया जाता है, तो उसके बाद अंतराश्ट्री कंपणियों, इंटरनेश्टनल कंपणियों से इसके उत्पादन के लिए संपर्क किया जाएगा. इसके आगे उन्होंने कहा कि हमें इस काम्यावी के लिए इंस्टिटूट के कर्मचारियों पर कर्व है, हाला कि उन्होंने यह नहीं बताया कि वैक्सिन का ट्रायल इंसानों पर हुआ है या नहीं, यह एक बहुत बड़ा कोशन मारके. यह दोस्तों, इसराइल उन देशों में शामिल है जिन्होंने कोरोना वाइरस से नहीं पटने के लिए शुरू में ही अपनी सीमाय सील कर दी थी, साथ ही देश में कड़े प्रतिबंद लगाये थे, यहाँ पर अब तक 16,246 केस मिल चुके, जबकि 235 लोगों की जान भी जा तो हम उम्मिद करते हैं कि यह एक सही नियूस हो, सही बात हो कि इसराइल ने वैक्सिन तयार कर लिये, जल्दी इसका उतपादन हो और हम सभी को इस वैक्सिन को यूज करने के लिए मिले दोस्तों, तो इस नियूस के आसपास और कोई भी नियूस या इस से जुड़ी और मैं डेफिनिटल आपके साथ शेयर करूँ है दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसना आया तो प्लीज सब्सक्राइब कीज़े हमारे चैनल को और बने रहे है ऐसी और भी जानकारी के लिए हमारे चैनल में, जी हां दोस्तों, धहन्यवाद